नमसबार दोस्तों मेरे बाहु ने खिल और आप देख रहे हैं वस्तुट इप गराई अज जो मेरे पीछी है आप बैक्राउंट इमीज देख रहे हैं एक स्टूडिो बैक्राउंब इमीज देख रहे हैं यह आप कैसे क्रीट करेंगे अपनी चैनल नेम के अकॉर्डिंग, अपनी creator नेम के अकॉर्डिंग, यह आज मैं आपको इस टूडियो बता हूँ, आप मेरे पीचे देख सकते हैं, मेरे बीच में यहाँ पे चैनल का नेम आ रहा है, प्रॉपर सैट अप यहाँ पे नजर आ रहा है, लैप्टॉप्स रखे कैसे जनरेट कर सकते हैं, लेकिन अगर आपने नहीं देखा होगा उस रील को तो आज आप इस वीडियो की हल्प से प्रॉपर कॉंसेप्ट आप समझ जाएंगे कि आप इस तरीके के बैगराउंड कैसे जनरेट कर सकते हैं, यूजिंग AI, आपको कोई महनत नहीं करनी, आप आपको अपना नाम यूज लेना है, ठीक है, तो कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ, और ऐसा भी नहीं कि एक ही बैगराउंड, आप मल्टिपल वैडियेशन आप बैगराउंड जनरेट कर सकते हैं, वो भी फ्री ओफ कोस्ट, तो यहाँ पर आप सभी लोग को मैं आपको बीच में एक प्रॉम्ट इंजिनिरीरिंग के बारे भी बताया था, यानि कि एक सटीक प्रॉम्ट आपको एक सटीक रिजल्ट प्रवाइड करता है, और इसे ही बोलते हैं प्रॉम्ट इंजिनरिंग और आज कल इसका बहुत यूज किया रहा है, काफी डिमांड भी तो यह prompt यहां पर आप देख सकते हैं, मैंने यहां पर एक prompt यहां पर लिख दिया है, और आपको सिर्फ इसको copy करना है, description में मिल जाएगा, आपको यहां से लिखने की जुरुत नहीं है, कहां पर कैसे use लेना है, सब information में आपको देने वाला हूँ, इसलिए पूरा वीडियो आपको end तक देखना है, चनल सब्सक्राइब नहीं है तो सब्सक्राइब जरू कर लेना, यह मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, क्योंकि आपको नए वीडियो का notification तभी मिलेगा, subscribe करोगे और notification bell icon दबाओगे, ओके तो चलिए, back to topic आते हैं, यहां पर यह हमारा आप week design in the center of the background, display the name, your name मैंने लिख दिया, यहां पर आपको अपना creator name, channel name, अपना name, facebook page को name, instagram page को name, जो आपको लिखना है, business name, जो भी आपको लिखना है, वो आप यहां पर लिख देंगे, जैसे मैंने यहां पर लिखा, bus today tag, अपना channel name लिख दिया, okay, इसके राबा, in bright neon lights with correct spelling, correct spelling लिखाई कि AI से मैं यह expect कर सकूँ कि जो पीछे background में, बीच में जो name आ रहा है, वो spelling उसकी correct हो, तो at least जितने भी result प्रवाइट करने है, ज्यादा chances हो कि spelling उसकी correct हो, लेकिन क्योंकि अगर spelling की correct नहीं की, तो जनरेट करने कोई फायदा नहीं है, तो यह एक prompt है, आपको just क्या लेंगे, और copy करके आपको उसको paste करना है, वो मैं आपको बताता हूँ, पेस्ट करने के लिए आप अपने browser में जाएंगे, और browser में जाने के बाद आप यहाँ पर website open करेंगे, copilot.microsoft.com, इस website को आप open करेंगे, इस तरीके का interface आएगा, simple जैसे chat.jpd open करते हैं, वैसे आप copilot open करेंगे, और यहाँ पर copilot यूज करने से पहले बात यह है कि आपका Microsoft account होना चाहिए, जिसकी ID की help से आप यहाँ पर login कर पाए, अगर आप एक Windows user है, तो जाहिर सी बात है कि आपके पास Microsoft की ID बनी वी होगी और नहीं बनी वी है, तो आप जस्ट Google पर सर्च कर लेंगे, Microsoft account create, जस्ट आप यह सर्च कर लिजेगा, यहाँ पर आपको एक link मिलेगा, ठीक है, create account का signup.live.com, इस पर जाहिएगा, इस पर जाने के बाद, आप अपना account create कर लेंगे, अपनी Gmail ID की help से भी account create कर सकते हैं, या फिर आप अपनी एक नई ID भी create कर सकते हैं, आप यहाँ पर देख सकत लेंगे, otherwise यह खुदी login मांग लेता आप से, और यहाँ बार, जो नीची chat box आ रहा है, यहाँ पर आपको अपना prompt यहाँ पर paste कर देना है, कौन सा prompt जो अभी मैंने आपको दिया है, ठीक है, उसमें अपना नाम यहाँ यहाँ पर use करना है, आपको, ओके तो मैंने यहाँ पर इनफेक्ट, एक मिनट के अंदर ही, यह जो co-pilot है, आपकी जो image है, वो आपको generate करके दे देगा, तो यहाँ पर आप देख सकते है, image generation जो process है, वो start हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हैं, किस तरीके से हमारे पास interface आ रहा है, और यहाँ पर यह लीजे, image generate होके यहाँ पर आप पर ना हो, तो आप वापस से prompt डालके वापस से उनको generate करवा सकते हैं, या फिर आपके पास यहाँ पर जैसे यह initially चार image generate करके देता है, तो उनमें से हो सकता है, कि किसी 2 में spelling correct ना हो, लेकिन 2 में हो, तो आपको अगर कोई पसंदारी हो, तो वो आप ली सकते हैं, जैस इसको use नहीं लूँगा, यहाँ पर बस today में 2 gab है, तो मैं इसको भी use नहीं लूँगा, यहाँ पर मुझे spelling ठीक लग रही है, थोड़ा creative लग रहा है, तो मैं इसको use दे सकता हूँ, otherwise मैं यहाँ पर फिर से यह prompt डाल दूँगा, और फिर से यह मुझे image generate करके देगा, तो य यहाँ पर यह अपना जो image है, background image है, वो generate करवा सकते हैं, okay, तो suppose मैं इस image को choose करता हूँ, और इसको download करने के लिए आप इस पर right click करेंगे, और open link in new tab करेंगे, open link in new tab करने का फायदा यह है कि जो co-pilot कर designer है, वो open हो जाता है, और इस तरीके से यहाँ पर आपको image show हो जाती है अगर आपको square image चाहिए हो, तो आप direct इसको download कर सकते हैं, otherwise यहाँ पर नीचे आपके पास option आता, एक button आ रहा होता है, इस पर आप click करेंगे, तो आप landscape image भी generate कर सकते हैं, जैसे आप landscape पर click करेंगे, तो आप आप landscape image यानि कि wide image यहाँ पर generate होके जाएगी, जो आपके YouTube वीडि wide image आई, तो यहाँ पर spelling यहाँ पर मुझे proper देखने को नहीं मिल रही है, तो मैं इस image को भी use नहीं लोगा, तो मैं यहाँ पर इस तरीके से multiple times try करता रहूँगा, जब तक मुझे proper image नहीं मिलती है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, अब मुझे proper image मिल गी है with correct spelling, तो correct spelling को मैं यहाँ पर use ले सकता हूँ, इसको download करने के लिए जसको आप यहाँ पर image पर click करेंगे, और यहाँ पर right corner में आपके बस three dot menu आता, इस पर click करेंगे और download पर click कर देगे, और यह image आपकी download हो जाएगी, जिसको आप use ले सकते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, दो-तिन image म एक हो गई है, और एक हो गई है, तो इन मेंसे मैं किसी का भी use ले सकता हूँ, और आप मेरे background में भी देख सकते हैं, अब जस्ट आपको एक green screen video का use लेते हुए, आपको video editor का use लेते हुए, इन image का use लेते हुए, और अपनी video editing करनी है, अगर आप post में भी कोई दिक्केत आया मैं मिलता हूँ नेक्स फीडियो में नहीं जान करेंगे साथ, तब तक लिए धन्यवाद, जय हैं